स्वागत है आप सबका Live Law की इस खास पेशकश courts today Hindi में, जहां हम आपको हिंदुस्तान के सभी कोर्ट से आने वाली आज की ताजा अपडेट्स देंगे। आपको डिस्क्रिप्शन में इन सब खबरों के लिंक मिल जाएंगे, तो जरूर जाइए Live Law hindi पे और पढ़िए इन सब खबरों के बारे में गहराई से। इस वीडियो में हम आपको संक्षेप में सारी अपडेट्स देने की कोशिश करेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। शुरुआत करते हैं एक महत्वपूर्ण फैसले से। सुप्रीम कोर्ट ने बुधवार 28 अगस्त को कहा कि धन संशोधन निवारण अधिनियम यानी PMLA के तहत एक मामले में हिरासत के दौरान एक आरोपी द्वारा प्रवर्तन निदेशालय यानी ED के जांच अधिकारियों को दिया गया बयान किसी अन्य मनी लॉन्ड्रिंग मामले में खुद को दोषी ठहराने के साक्ष्य में अस्वीकार्य होगा। अदालत ने कहा कि हिरासत में किसी आरोपी द्वारा दिया गया ऐसा बयान धन संशोधन निवारण अधिनियम की धारा 50 के तहत स्वीकार्य नहीं माना जा सकता है। जस्टिस बी आर गवई और जस्टिस के वी विश्वनाथन की पीठ ने मनी लॉन्ड्रिंग मामले में एक आरोपी को जमानत देते हुए यह महत्वपूर्ण फैसला सुनाया। पेड़ों की कटाई को लेकर दिल्ली विकास प्राधिकरण यानी डीडीए के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में अवमानना मामले की सुनवाई अब न्यायमूर्ति अभय एस ओक की अध्यक्षता वाली पीठ के बजाय भारत के मुख्य न्यायाधीश की अध्यक्षता वाली पीठ द्वारा की जाएगी। मामला कल CJI D Y Chandrachud, justice J B Pardiwala और जस्टिस मनोज मिश्रा की पीठ के समक्ष सूचीबद्ध है। इस मामले की सुनवाई जून जुलाई में कई दिनों तक जस्टिस अभय एस ओक और जस्टिस उज्जल भुइयान की पीठ ने की, जिसके दौरान डीडीए और उसके उपाध्यक्ष को पीठ के कई कठिन सवालों का सामना करना पड़ा। मुख्य छतरपुर रोड से सार्क चौक तक सड़क चौड़ीकरण परियोजना के लिए पेड़ों की कटाई की गई थी। न्यायमूर्ति ओक के समक्ष सुनवाई के दौरान अवमानना मामले में याचिकाकर्ता ने दिल्ली पुलिस द्वारा उत्पीड़न की शिकायत की, जिसके बाद अदालत ने सख्त टिप्पणी की कि किसी भी प्राधिकारी को याचिकाकर्ता को परेशान नहीं करना चाहिए। कलकत्ता उच्च न्यायालय ने हितों के टकराव के आरोपों के कारण पचास हजार रुपए की अनुकरणीय लागत के साथ एक न्यायाधीश के रोस्टर को संशोधित करने की मांग करने वाली एक जनहित याचिका को खारिज कर दिया है। न्यायालय ने कलकत्ता उच्च न्यायालय अपीलीय पक्ष नियमों को लागू करके वादी को दोबारा जनहित याचिका दायर करने से भी रोक दिया है। याचिकाकर्ता वकील संजय दास ने पुलिस की निष्क्रियता के मामलों की सुनवाई कर रही न्यायमूर्ति अमृता सिन्हा की पीठ को बदलने की मांग करते हुए दावा किया कि चूंकि पश्चिम बंगाल सीआईडी न्यायमूर्ति सिन्हा के पति के खिलाफ जांच को प्रभावित करने के लिए अपनी पत्नी के कार्यालय का कथित तौर पर इस्तेमाल करने की जांच कर रही थी, इसीलिए उन्हें पुलिस मामले नहीं दिए जाने चाहिए ताकि न्यायिक प्रणाली में जनता के विश्वास को बचाया जा सके। मुख्य न्यायाधीश टी एस शिवज्ञानम और न्यायमूर्ति हिरणमय भट्टाचार्य की खंडपीठ ने याचिका को मुख्य न्यायाधीश के कार्यालय को डराने का प्रयास बताते हुए खारिज कर दिया।
सुप्रीम कोर्ट ने आज 28 अगस्त को महाराष्ट्र सरकार के राजस्व और वन विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव श्री राजेश कुमार को अवमानना कार्यवाही के लिए शो कॉज नोटिस जारी किया। उनके द्वारा दायर एक हलफनामे में कुछ बयानों पर आपत्ति जताई गई, जिसमें सुझाव दिया गया था कि कोर्ट कानून का पालन नहीं कर रहा है। ये देखते हुए कि बयान प्रथम दृश्य अवमाननापूर्ण थे, अदालत ने उन्हें 9 सितंबर को व्यक्तिगत रूप से उपस्थित रहने का निर्देश दिया है। न्यायमूर्ति बी आर गवई और न्यायमूर्ति के वी विश्वनाथन की पीठ एक मामले की सुनवाई कर रही थी, जिसमें महाराष्ट्र राज्य को उन आवेदकों को उचित मुआवजा प्रदान करने का निर्देश दिया गया था जिनकी जमीन राज्य के पास है। इस पृष्ठभूमि में न्यायालय ने प्रथम दृश्य हलफनामे में उल्लिखित कथनों को अवमाननापूर्ण प्रकृति का पाया और अवमानना नोटिस जारी किया। कर्नाटक उच्च न्यायालय ने एक महिला के अपहरण के आरोपी जनता दल सेक्युलर नेता एच डी रेवन्ना को दी गई जमानत को रद्द करने की मांग करने वाली विशेष जांच टीम यानी एसआईटी द्वारा दायर याचिका को खारिज कर दिया है। न्यायमूर्ति एम नागप्रसन्ना की एकल न्यायाधीश पीठ ने पक्षों को सुनने के बाद 1 अगस्त को आदेश सुरक्षित रख लिया था। रेवन्ना को विशेष अदालत ने 13 मई को जमानत दे दी थी। उच्च न्यायालय ने आज मामले में सह आरोपी सतीश पवन्ना और अन्य को भी जमानत दे दी। विस्तृत फैसले की प्रति का इंतजार है। एसआईटी ने कहा कि महिला के साथ कथित तौर पर प्रज्वल रेवन्ना के अश्लील वीडियो ने पीड़ित के बेटे को शिकायत दर्ज करने के लिए प्रेरित किया। आरोप है कि शिकायत दर्ज करने से पहले ही महिला का अपहरण कर लिया गया था और उसे चुप कराने और सबूतों को नष्ट करने का प्रयास किया गया था ताकि ये सुनिश्चित किया जा सके कि वो जनता दल सेक्युलर नेता के बेटे के खिलाफ शिकायत दर्ज ना करे। कर्नाटक उच्च न्यायालय ने मंगलवार को अंतरिम राहत के माध्यम से 2022 में स्पैंकलेन मीडिया प्राइवेट लिमिटेड के खिलाफ शुरू की गई मानहानि की कार्यवाही पर रोक लगा दी, जो भाजपा नेता एल ए रवि सुब्रमण्यम द्वारा समाचार पोर्टल द न्यूज मिनट के मालिक के खिलाफ की गई थी। न्यायमूर्ति हेमंत चंदन गौडर की एकल न्यायाधीश पीठ ने आदेश सात नियम 11 भाग एक और भाग डी के तहत उसके आवेदन को खारिज करने के ट्रायल कोर्ट के आदेश को चुनौती देने वाली कंपनी द्वारा दायर सिविल याचिका पर यह आदेश पारित किया, जिसमें सुब्रमण्यम द्वारा दायर याचिका को इस आधार पर खारिज करने की मांग की गई थी कि इसमें योग्यता का अभाव है। वादी द्वारा प्रकाशित ट्वीट्स और लेखों के लिए मीडिया हाउस सहित विभिन्न व्यक्तियों के खिलाफ तीन करोड़ रुपए के मुआवजे की मांग करते हुए यह मुकदमा दायर किया गया था। दिल्ली उच्च न्यायालय ने बुधवार को केंद्र सरकार को भारतीय न्याय संहिता यानी बीएनएस से अब निरस्त भारतीय दंड संहिता 1860 की धारा 377 के समान प्रावधान के बहिष्कार के खिलाफ दायर याचिका को प्रतिनिधित्व के रूप में मानने का निर्देश दिया। कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश मनमोहन और न्यायमूर्ति तुषार राव गडेला ने केंद्र सरकार को अभ्यावेदन पर शीघ्रता से छह महीने के भीतर निर्णय लेने का निर्देश दिया। याचिका में आईपीसी की धारा 377 के तहत प्रदान किए गए गैर सहमति वाले यौन कृत्यों के खिलाफ कानूनी सुरक्षा बहाल करने की मांग की गई है। याचिका में ये कहा गया है कि ये व्यक्तियों, विशेष रूप से L G B T Q I A plus समुदाय से संबंधित लोगों की सुरक्षा और गरिमा सुनिश्चित करने के लिए है। ज्यादा जानकारी के लिए सब्सक्राइब करिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट करिए हमारी वेबसाइट www.livelaw.in, जहां आप इन सारी ही खबरों के बारे में अच्छे से जान सकते हैं। Live Law hindi पे आपको हिंदी में सारी ताजा अपडेट्स भी मिल जाएंगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करिए और कमेंट करिए अपने व्यूज। हमें यूट्यूब पर सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज्वाइन करिए एज अ मेंबर, और सिर्फ नवासी रुपए प्रति माह में आप हमें सपोर्ट करके legal जर्नलिज्म को प्रमोट कर सकते हैं। धन्यवाद।